Hello everybody, welcome to Divinely Guided 7777। कैसे हैं आप सब लोग? मैं आ गई हूँ एक और फ्रेश रीडिंग के साथ जो कि मैसेज ऑफ द डे पे बेस्ड करेगी। देखते हैं कि आज का मैसेज किसके लिए है, किस एनर्जी में है, किस तरह का है। ये एक शॉर्ट वीडियो होगी, अगर आप मॉर्निंग में देखेंगे तो आपके लिए गाइडेंस है और अगर आप एंड ऑफ द डे देखेंगे तो ये आपके लिए डे रिफ्लेक्शन होगा। मैसेज वही लीजिएगा जो लगे आपको अपनी सिचुएशन से मैच करता हुआ। टैरो में ये मैसेजेस आए हैं, सब अपने ऊपर इम्पोज मत कीजिएगा। ये बहरहाल मैसेज ऑफ द डे है तो कहीं ना कहीं किसी ना किसी तरीके से आपके लिए गाइडेंस ज़रूर सबब बनेगा उसका। मेरी गुजारिश होगी कि आप शाम में इसको एक और दफ़ा देख लिया करें ताकि आपको एक काउंटर करेक्शन हो जाए कि आपने जो कुछ सुबह देखा उसमें से कितनी चीज़ें जो हैं वो रेजोनेट करी, और अगर कुछ भी नहीं मिलता आपसे तो इट्स ऑल ओके, क्योंकि हर रीडिंग हर किसी के लिए नहीं होती। ओके, किसी मैरिड पर्सन से डीलिंग होगी आज आपकी, आपको कोई बहुत ज़्यादा मिस कर रहा है, या आज जुम्मा भी है तो स्पिरिचुअलिटी का भी कार्ड है, इबादत शिबादत ज़रा ज़्यादा करेंगे आप लोग इंशाअल्लाह ताला। चलिए जनाब देखते हैं मैसेज ऑफ द डे क्या आता है। Message of the day, message of the day, message of the day, message of the day, message of the day. Six of Swords, Libra, Gemini, Aquarius, the Death, Scorpio, Hierophant, देखिए दोबारा आ गया, टॉरस, और bottom of the deck Strength, straight away three major arcanas, very nice, Leo, what क्या है? ओके, ओवरऑल एनर्जी आपकी बड़ी करेजियस है। आ, अगर आपको कोई सडन शॉकिंग न्यूज़ पता चलती है तो कोशिश कीजिए कि अपने आप को कंपोज्ड रखें, अपने आप को आ, सुकून में रखें, पैनिक ना हो, क्योंकि अब आपकी वो पोजीशन नहीं है कि आप हर वक्त रेडी हों एक शॉकिंग ख़बर को एक्सेप्ट करने के या डाइजेस्ट करने के। जब तक आप बिल्कुल अपने अर्ली ट्वेंटीज़ में होते हैं तो एक स्टेज होती है जब आप हर चीज़ को एब्जॉर्ब कर सकते हैं, लेकिन जब आप लेटर ट्वेंटीज़ में जाने लगते हैं और अर्ली थर्टीज़ में तो सिम्टम्स डिफरेंट हो जाते हैं। आप या तो आजकल वाकई किसी की नर्सिंग कर रहे हैं या बॉटम ऑफ द डेक आपकी, तो आप नर्सिंग के लिए जाएंगे, आप किसी का ख्याल रखने का सोच रहे हैं, किसी की अयादत करने का सोच रहे हैं। ओवरऑल एनर्जी स्ट्रेंथ की है, आप ख़ुद भी अपनी किसी चीज़ से फ़ाइट कर रहे हैं और आपको करना भी चाहिए। कोई बड़ी चीज़ जो कि आपको ऐसा लग रहा है कि मेरे कंट्रोल में है और मैं इसके ऊपर कंट्रोल पा सकता हूँ या पा सकती हूँ, तो आप उसको करते हुए नज़र आ रहे हैं। स्ट्रेंथ से आप अपने आप को पुश कर रहे हैं और करेंगे आज कि मैं ये चीज़ अपने ऊपर हावी ना होने दूँ।
ओवरऑल अगर मैं देखूं तो आपको आज लगेगा कि एक मैजिक हो जाए और कोई मुझको आके ठीक कर ले या मैं इस चीज़ को फिक्स कर दूं विद द स्ट्रेंथ कार्ड। आप नर्स हो सकते हैं और डेंटिस्ट हो सकते हैं, आपका काम केयर टेकर का हो सकता है किसी भी फॉर्म में, but with the strength card overall energy आपकी ये नज़र आ रही है दैट आप में करेज है, आप थोड़ा सा एनजाइटी कह लें या एक ख्याल रखना या ख्याल रखने के लिए एक दो स्टेट में नज़र आ रहे हैं जो कि आज आपकी ओवरऑल एनर्जी है। Now coming back here, number eight number है इसका, ये नोट कर लीजिएगा। अगर मैं यहाँ पर देखूँ तो आपके मैसेज ऑफ द डे में आ, आपने अपनी ज़िंदगी में अभी रिसेंट पास्ट में सुकून की तलाश में हैं, आप सुकून चाह रहे हैं और ऐसा लग रहा है कि जो कुछ आपकी ज़िंदगी में हो रहा है वो डिवाइनली फेटेड था, किस्मत के तौर पे तकदीर में लिखा था कि ये होगा। आपको सुकून चाहिए और आप लिटरली चाह रहे हैं कि सब चीज़ें बिल्कुल सेट हो जाएं और सब चीज़ों के सेट होने पे मैं अपने मोहब्बत करने वालों को, जिनका मैं ख्याल रखना चाहता हूँ, जिसमें आपकी आ, आपका पार्टनर, आपकी मिसेज, आपका बच्चा, या अगर आप बिल्कुल अनमैरिड हैं तो आप इस स्टेटस में आना चाहते हैं कि आप भी की ज़िंदगी में भी कोई ऐसा पर्सन हो जिसके लिए आप कंसर्न शो करें। ट्रैवल नज़र आ रहा है, अभी ऐसा तो होता नहीं कि ट्रैवल कार्ड नज़र आए तो आज ही आप कतर एयरवेज़ का टिकट पकड़ें और निकल जाएं। पॉइंट इज़ कि आप अपनी ज़िंदगी में आज सुकून चाह रहे हैं। कोई एक चीज़ थी आपकी ज़िंदगी में जो मुस्तकिल, जिसका कोई क्लोजर नहीं हो रहा था, जो कि डेड एंड पर नहीं आ रही थी, विद द डेथ कार्ड वो ख़त्म नहीं हो रही थी कि आप न्यू बिगिनिंग की तरफ आएँ। लेकिन अभी थोड़े दिनों में जो कुछ भी आपके साथ हुआ है उसमें ये बिल्कुल क्लियर नज़र आ रहा है कि आप, आपको लग रहा था कि आप सुकून की तरफ जा रहे हैं, लेकिन आप सुकून की तरफ तब तक नहीं जाएंगे जब तक आप अपनी ज़िंदगी की किसी दो सूरत हाल में से किसी एक का चैप्टर ख़त्म नहीं करेंगे और दूसरे का चैप्टर शुरू नहीं करेंगे। क्योंकि अगर आप अब किसी बात को लेकर अपने आप को कर्स करते रहते हैं, अपने आप को लान तान करते रहते हैं, तो अपने आप को गिल्ट में रखना ज़रूरत नहीं है। कल भी मैं अपनी एक्सपर्ट्स के साथ मेडिटेशन और थेरेपी सेशंस में थी, तो वहाँ पे भी एक्सपर्ट्स यही बता रहे थे कि अगर आपसे कोई गलती हुई है तो इट्स ऑल ओके। आप उस गलती में, उस गिल्ट में अपने आप को बार बार रख कर अपने आप को पास्ट में पुश कर रहे होते हैं। आप जो ज़िंदगी में सुकून चाह रहे हैं उसका सबसे बेस्ट इलाज ये है कि आप सबसे पहले अपने आप को माफ़ करें। कोई भी माँ के पेट से जो है वो गुनाह सीखता हुआ या गुनाह करता हुआ नहीं आता, कोई ट्रेंड नहीं आता। इंसान है, दुनिया में आते हैं, एक्सपीरियंस करते हैं, गलतियाँ होती हैं, अच्छे अमल करते हैं, अपने आप को सुधारते हैं। पॉइंट ये है।
कि आपने अपने आप को माफ़ करना है। आप जिस ज़िंदगी के सुकून को चाहते हैं कि आपकी लाइफ में सुकून आ जाए इमीडिएटली, जिसके बारे में आज आपके साथ एक ऐसी सूरत हाल हो गई है कि आपको अब रिग्रेट, अब आपका ये बेचैनी जो है वो रिग्रेट में बदल जाएगी। तो इम्पॉर्टेंट आपके लिए ये है, यानी कि ये मैसेज के साथ साथ गाइडेंस भी लग रही है कि आपको सुकून हासिल करने के लिए किसी एक चैप्टर को बंद करना पड़ेगा और उसको ख़त्म करके न्यू बिगिनिंग करनी पड़ेगी। आप इस डिसीजन फेज़ में नहीं आ रहे हैं, आप सुकून को ढूंढ रहे हैं। जब आप तमाम जिग्सॉ पज़ल होता है, उन जिग्सॉ पज़ल्स को उनकी राइट जगह पर नहीं फिट करते तो पिक्चर का इमेज सही नहीं आता। यही चीज़ आज आपको महसूस होगी कि जो मेरे दिमाग में कॉम्प्लेक्सिटी है वो इसी वजह से है कि मैं सुकून तो ढूंढ रहा हूँ, लेकिन मैं उस मसले को उसकी नहज तक नहीं पहुँचा रहा ताकि मेरी ज़िंदगी का एक नया चैप्टर शुरू हो, और ये होगा। आज आपको एक मेजर रियलाइजेशन होगा कि जो चीज़ें मुझे अब सर्व नहीं कर रही मुझे उनको छोड़ देना चाहिए। और आपका जो न्यू फेज स्टार्ट होगा ना, वो किसी और की जजमेंट पे नहीं होगा। आपका जो न्यू फेज स्टार्ट होगा वो आपकी स्पिरिचुअलिटी पे फेज पे स्टार्ट होगा। हो सकता है आज आपको किसी का फ़ोन कॉल किसी ऐसे पर्सन का आए जो बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअली रिच है और रिलीजियसली बहुत ही ज़्यादा उसकी वैल्यू है, वो बहुत नॉलेज रखता है रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू से, लोग उसकी बहुत मानते हैं। वो आपको कुछ पढ़ने के लिए, कुछ चैंटिंग के लिए कुछ देगा, कोई वजीफ़ा, कोई दम दुरूद। कोई इंसान आपको ज़रूर असेस करेगा कि तुमको इस चीज़ की ज़रूरत है अगर तुम्हें ज़िंदगी का सुकून चाहिए, विदाउट नोइंग द फैक्ट कि आप किस प्रॉब्लम को लेकर अपने दिमाग में चल रहे हैं। बिकॉज यहाँ पे स्ट्रेंथ है जो कि नर्स डील कर रही है, यहाँ पे सिक्स ऑफ सोर्ड्स है जिसमें पीस चाहिए और बीच में डेथ है। यानी कि आप या तो ख़ुद किसी और के कान से सुनना चाह, मुंह से सुनना चाह रहे हैं, कान से नहीं सुन, कान से तो सुनते हैं लेकिन मुंह आप किसी के, किसी के कहने से सुनना चाह रहे हैं कि मेरी जिन-, तुम्हारी ज़िंदगी का एक्चुअली ये प्रॉब्लम है, इसको यूँ नहीं यूँ फिक्स करो। एंड द मोमेंट आपको आज ये बात किसी से डिस्कस करके पता चलेगी, आप अपनी ज़िंदगी के इस चैप्टर को बंद करेंगे और आप एक दो दिन में ये चीज़ कर लेंगे। आपसे जितने भी लोग मिलने के लिए आएंगे, जितने भी लोगों से आपकी फ़ोन पे बात होगी, किसी से भी ऑल ऑफ अ सडन हो जाए, कोई आपको एक ऐसी एडवाइस करेगा कि कोई मसला नहीं, सबसे गलतियाँ होती हैं, अपने आप को माफ़ करो और आगे बढ़ो। और जो लोग तुमको माफ़ नहीं कर पा रहे या जो लोग तुमको गिल्ट में रखना चाहते हैं, वो खुद अपने भी किसी ट्रॉमा से डील कर रहे हैं। तो better to close one chapter and start new. और फिर जब आप चैप्टर नया स्टार्ट करेंगे तो आपका लेवल अलग होगा। आप अपनी स्पिरिचुअल जर्नी को स्टार्ट करेंगे, आप अल्लाह के मामलात में अपने आप को सरेंडर कर देंगे कि अब मैं तेरे आगे सुपुर्द, और अब जब सब चीज़ें जो है वो ठीक हो जाएंगी। तो रिच है आज का मैसेज। आज का मैसेज ऑर्डिनरी मैसेज नहीं है, सोशल एस्पेक्ट को नहीं रिफ्लेक्ट करा, आज का मैसेज आपकी डीप सोल को रिफ्लेक्ट कर रहा है। तो आप डेफिनेटली माइंड और सोल की वॉर में हैं और आज के मैसेज में यही बात रिफ्लेक्ट हो रही है कि आपको किसी एक चीज़ को रिलीज़ करके उसका चैप्टर ख़त्म करने की अशद ज़रूरत है।
रिफ्लेक्ट कीजिए, सोचिए कौन सी ऐसी बात है जो आपके सुकून पे कॉम्प्रोमाइज़ मांग रही है, और अगर वो आपके सुकून पे कॉम्प्रोमाइज़ मांग रही है तो सबसे पहले आप उस चैप्टर को ख़त्म करें और एक न्यू बिगिनिंग करें, ताकि आपको ख़ुद फिर पता चले कि आपको किस चीज़ से सुकून मिलता है। बाज़ दफ़ा हर चीज़ का इलाज, नो डाउट, वैसे हर इलाज जो है वो इबादत में, दुआओं में, वजीफ़ों में होता है, लेकिन जब तक हम अपनी ज़ाहिरी ज़िंदगी के अंदर चीज़ों को फिक्स नहीं करते तो वो हमारी स्पिरिचुअल जर्नी के ऑब्स्टिकल और चैलेंज बनते हैं। हम ये सोचते रहें, हम किसी को ये नहीं बता रहे कि तुम हमारी ज़िंदगी में तकलीफ़ का सबब हो, और हम इबादत करे चले जा रहे हैं, करे चले जा रहे हैं। इबादत करते करते जब भी हम इबादत से उठ रहे हैं, डील हमें उसी इंसान से करना है। तो जब तक हम उस आदमी को नहीं बताएंगे, उस इंसान को नहीं बताएंगे कि तुम हमारी ज़िंदगी में सुकून का बेड़े गरक बेड़ा गर्क करने का सबब हो, तब तक आपका किसी भी चैंटिंग, किसी भी चीज़ का जो है ना पर्पस फुलफिल नहीं होगा। तो ये आपके टैरो से मैसेजेस आ रहे हैं। आपका आज मेजर डे है और मेजर डे में मेजर डीलिंग है और मेजर आरकानाज हैं, तो आपको बड़ी चीज़ों पे, बिगर पिक्चर में जो चीज़ें आपको डैमेज कर रही हैं, आपने उनको देखना है, because strength card is reflecting your health, six of swords card is reflecting your mental health, and death card is reflecting about the indecisiveness, जो आप चीज़ का फैसला नहीं कर पा रहे, and hierophant card is reflecting about your future outcome. तो ये चीज़ें सब इनका इंटरकनेक्टेड हैं और ये चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं, आपने इनको इसी पर्सपेक्टिव से और इसी तरीके से देखना है। एक फ़ेज़ है आपकी ज़िंदगी का, जो कि मैं अक्सर रीडिंग में कहती हूँ कि आप एक फ़ेज़ से गुजर रहे हैं, and life is about every day's phase. अगर हम ये बोलें कि अभी ऐसा नहीं है, अब ये नहीं, हर वक्त हमारी ज़िंदगी के फेजेस चल रहे होते हैं, दौर चल रहे होते हैं, एनर्जी शिफ्ट इसी को कहते हैं। देखते हैं किस ज़ोडिएक साइन का इन्फ्लुएंस है। Sagittarius, find a new meaning. देख लीजिए आप, आप जो डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं उस लेना पड़ेगा आपको। हो सकता है आप किसी सजिटेरियस से बात करें, कोई सजिटेरियस आपसे कांटेक्ट करे, आप खुद सजिटेरियस हों और आपको किसी के ज़रिए पता चलेगा, या आप जो हैं वो खुद किसी के लिए सोर्स बनेंगे कि you should find a new meaning. ज़िंदगी का नया मतलब, नया मकसद, नया तरीक़ाकार देखो, ढूंढो, और ढूंढने की बात है। तो जो चीज़ें अभी प्रेजेंट मोमेंट में सर्व नहीं कर रही उनको छोड़ो और नया मतलब ढूंढो, नया मकसद ढूंढो, ठीक है। तो यहाँ पर आ गया है सजिटेरियस। देखिएगा आपकी सराउंडिंग में कौन है सजिटेरियस। Now let's see किस एंजल नंबर से क्या गाइडेंस आ रही है, किस एंजल नंबर से क्या गाइडेंस आ रही है। आज शायद ट्वेंटी थ्री, हाँ ट्वेंटी थ्री है आज। किस एंजल नंबर से क्या गाइडेंस आ रही है?
Triple zero. See, you need to begin something. Zero का मतलब है स्टार्टिंग फ्रॉम स्क्रैच, वन का नंबर बिगिनिंग, टू का नंबर यूनियन। तो इसी तरीके से ट्रिपल ज़ीरो क्रिएट करना है, फाइंड अ न्यू मीनिंग। जो चीज़ें पुरानी ज़िंदगी की आपको सर्व नहीं कर रही, मैं दोबारा रिपीट कर रही हूँ, छोड़ दें उनको। पास्ट रिग्रेट होता है, प्रेजेंट मौजूदा वक्त होता है और फ्यूचर इनसिक्योरिटी होता है। वो तब तक जब तक आप अपनी चीज़ों में अलाइन ना हो। Now you are the one with the creator and these are there are no limits to what you can achieve. You have the ability to create something new and incredible in your lifetime here on earth. फैसला नहीं लेंगे तो आप कुछ भी नया नहीं कर सकेंगे। आप में है सलाहियत चीज़ों को क्रिएट करने की, और जब आप क्रिएट कर लेते हैं तो उसकी कोई लिमिट ही नहीं होती। तो अपनी एबिलिटी पर भरोसा रखें और कुछ नया करें जो कि इतना इनक्रेडिबल हो यहाँ की ज़िंदगी के लिए कि आपकी लाइफ जो है वो स्टेबल फील हो। ठीक है, तो नहीं रखा कुछ माजी के अंदर। कल हमारी एक एक्सपर्ट थी, उन्होंने बड़े मज़े की बात की, आ, माजी कुछ भी नहीं है, माजी में कुछ नहीं है, आ, और फ्यूचर में सिर्फ चाह है। और अगर माजी और चाह के बीच में आप चीज़ों को रिजॉल्व नहीं करते तो बस सिर्फ और सिर्फ आह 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 है, यानी जो आहें होती हैं। तो इस बात को मद्देनज़र रखते हुए चीज़ों को ठीक करने की कोशिश करें। आपकी तकलीफ़, आपकी सेहत, आपकी ज़िंदगी, आपका वजूद सिर्फ आप ही के कंट्रोल में है। अगर आपकी तबीयत बिगड़ती है, आपका ज़हनी सुकून बर्बाद होता है और आपको लगता है कि अगले को इसके ऊपर इस बात से असर पड़ेगा, लोग इस चोट पर मज़ीद चोट करेंगे। ठीक है, तो आज की अफर्मेशन है, फ्राइडे है आज। आज बहुत सारी दुआएं अपने लिए, अपने अज़ीज़ व अक़ारिब के लिए, अपने अहल व अयाल के लिए, अपने घर वालों के लिए, अपने प्यारों के लिए, और सबसे ज़्यादा अपने लिए। अपने आप को माफ़ करें, अपने लिए दुआ करें और खुदा ताला से ये भी दुआ करें कि अल्लाह ताला आपको इतनी इस्तिताअत और इतनी ताकत दे कि आप उसके उन बंदों में शुमार हों जिनसे वो राज़ी रहता है, और इस तरह के मामलात में आपका इस्तेमाल करे जिनकी मदद वो ख़ुद करना चाहता है, लेकिन वो ज़रिया आपको चुने। और अल्लाह ताला आपकी ज़िंदगी के तमाम मामलात को सहल करे, आपको मुश्किलात को सामने करने की ताकत दे और आप ख़ुद लोगों की ज़िंदगी में एक सोर्स ऑफ सुकून बने, एक ज़रिया बने सुकून का, और आपकी तमाम मुश्किलात हल हों। इलाही आमीन। अल्हम्दुलिल्लाह, I am happy, I am blessed, I am healthy, I am courageous and I am a creator.
Have a good day, bye bye.